नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, बच्चों, आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे छत्तीसगढ़ Agriculture Teacher जो कृषि शिक्षक भर्ती निकलने वाली है, उसका जो 2019 का प्रीवियस ईयर पेपर था उसमें कंप्यूटर के जो क्वेश्चंस थे वो आज हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन डिस्कस करने से हमें आइडिया लगेगा कि हमें कंप्यूटर में आखिर कितना, कैसे और क्या पढ़ना है। ये हम एनालाइज करवा कर पाएंगे कि सिलेबस में तो बहुत सारा दिया हुआ है और पूरा सिलेबस हमें पढ़ना है, लेकिन सिलेबस में भी हमें किन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देना है वो हमें PYQs से पता चलता है। तो इसको हमें आधार बनाकर आगे की प्रिपरेशन करना है। तो आज हम पूरे जो क्वेश्चन है PYQs कंप्यूटर के जो आए थे कृषि शिक्षक भर्ती छत्तीसगढ़ में जो निकली थी 2019 में, उसको हम डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पर हमारा पूरा कोर्स भी है छत्तीसगढ़ कृषि शिक्षक भर्ती का, जिसकी प्राइस सात सौ निन्यानवे रुपये है। और ये बच्चा अभी ऑफर है बीस फरवरी तक, बीस फरवरी तक जो भी बच्चा इसको लेगा उसमें आप A P O C code apply करोगे तो आपको A P O C hundred code apply करोगे, हंड्रेड रुपीज़ ऑफ हो जाएगा, छः सौ निन्यानवे में मिलेगा। और जो बच्चा हमारा सी जी आर ई ओ वाला कोर्स लिए थे उन बच्चों को ये तीन सौ निन्यानवे में कोर्स मिलेगा, उनको RAEO three hundred course code डालना है, ठीक है। ये कोर्स ले सकते हैं। जीके को छोड़कर बाकी सब कुछ पढ़ाया जाएगा, computer, maths, physics, chemistry, bio सब कुछ पढ़ाया जाएगा, ठीक है, सिर्फ जीके छोड़कर। तो हम शुरू करते हैं यहाँ पर हमारे क्वेश्चंस को, ठीक है। यहाँ पर हम शुरू करते हैं वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को। चलिए, दस क्वेश्चन आए थे कंप्यूटर के और फिक्स है, पूरा दिया हुआ है सिलेबस के अंदर। दस क्वेश्चन आने हैं, इससे कम भी नहीं आएंगे, ज़्यादा भी नहीं आएंगे, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस को हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ओके, चलिए इसको हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर जो पार्ट सिक्स में है ये कंप्यूटर नॉलेज के क्वेश्चंस, और सबसे पहला जो क्वेश्चन है बच्चा वो है which computer part can be point and click with, मतलब कंप्यूटर के किस भाग से आप पॉइंट और क्लिक कर सकते हैं। देखो, पॉइंट करना है प्लस क्लिक करना है, मतलब पॉइंट करके हम चीज़ों को सिलेक्ट भी कर सकते हैं। तो ऐसा किस डिवाइस से होता है बच्चा? ऐसा होता है माउस से, ऐसा होता है माउस से। कीबोर्ड से हम क्या कर सकते हैं? कीबोर्ड से किसी चीज़ को हम टाइप कर सकते हैं, क्लिक नहीं कर सकते या पॉइंट नहीं कर सकते इसी चीज़ को। माउस क्या करेगा? माउस जाएगा, इस चीज़ को पॉइंट करना है पॉइंट कर सकते हो। यहाँ पर आप डबल क्लिक करोगे तो वो चीज़ सिलेक्ट हो जाएगी। अगर कोई फाइल है डबल क्लिक करने पर तो वो क्या हो जाती है, खुल जाती है। मॉनिटर क्या होता है? ये वीडियो होता है, विज, विजु, क्या होता है? विजुअल डिस्प्ले, डिस्प्ले यूनिट, ठीक है, विजुअल डिस्प्ले यूनिट होती है। मॉनिटर को विजुअल डिस्प्ले यूनिट भी कहते हैं। पीडीए क्या होता है? ये होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस, पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस होता है इसका मतलब। मतलब क्या होता है ये, इसको हम बोलते हैं हैंड हेल्ड पीसी। इस पीडीए को बोलते हैं हैंड हेल्ड पीसी, हाथ में पकड़कर, हाथ, हाथ में पकड़कर यूज़ करने वाला कंप्यूटर बोल सकते हैं, इसको मोबाइल बोल सकते हैं। तो पीडीए का मतलब ये होता है। मॉनिटर जो है विजुअल डिस्प्ले यूनिट होती है, जो आपको दिख रही है स्क्रीन पे, एक प्रकार का मॉनिटर ही है। माउस क्या होता है, माउस एक पॉइंटिंग डिवाइस है, ठीक है। आंसर क्या हो गया, माउस क्या है, एक पॉइंटिंग डिवाइस है, ठीक है। तो आंसर यही है, पॉइंटिंग डिवाइस है। नाम ही क्या पॉइंटिंग डिवाइस है, ये पॉइंट करने का काम करता है, क्लिक करने का काम करता है, सिलेक्ट करने का काम करता है, सिलेक्ट करने का काम करता है, ठीक है। और कीबोर्ड क्या है, ये भी एक, ये देखो ये भी इनपुट डिवाइस है, याद रखना, ये भी इनपुट डिवाइस है, ये भी इनपुट डिवाइस है, ये आपका आउटपुट डिवाइस है। कितने सारे क्वेश्चंस मैंने सोल्व करवा दिए यहाँ पर एक ही यूनिट में। क्वेश्चन क्या था कि पॉइंट और क्लिक किस डिवाइस से होता है, तो माउस से होता है। तो माउस और कीबोर्ड दोनों पॉइंट क्या है, इनपुट डिवाइस है। मॉनिटर जो है आउटपुट डिवाइस है, जो हमें दिख रहा है ये हमें आउटपुट दे रहा है, ठीक है। पीडीए क्या है, तो पर्सनल डिजिटल असिस्टेंस होता है, ये एक प्रकार का डिवाइस है, हैंडल डिवाइस है, हाथ में पकड़ के यूज़ करने वाला डिवाइस डिवाइस है। क्लियर है ऐसा क्वेश्चन। इसी तरीके से मैं आपको कोर्स के अंदर एमसीक्यूज भी करवाऊंगा, डिटेल एक्सप्लेनेशन भी करवाऊंगा और साथ में पूरा पढ़ाऊंगा भी सही, ठीक है। कोर्स को आप ज्वाइन कर सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है स्लाइड शॉर्टर। अब देखो स्लाइड शॉर्टर किस मेनू में आता है, तो स्लाइड शॉर्टर पहली बात तो स्लाइड की बात हो रही है, मतलब ये किसकी बात हो रही है, पावर पॉइंट की। किसकी बात हो रही है, पावर पॉइंट की, जिसको हम पी पी टी एक्स से डिनोट करते हैं। इसका Extension क्या होता है, पी पी टी एक्स होता है 2007 के बाद। पहले क्या था, सिर्फ पी पी टी था, अब पी पी टी एक्स हो गया 2007 के बाद, ठीक है। तो ये किस मेनू में आता है, तो ये आता है बच्चा व्यू मेनू में। आंसर क्या है, व्यू मेनू में। अभी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, ये आपको दिखा देता हूँ। आंसर क्या है इसका, व्यू मेन्यू में आता है। ये सारा मैं पढ़ाऊंगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, आपको दिख रहा होगा ये पूरी, ये मैं अपनी ही यहाँ पर क्या लेके आया हूँ, स्लाइड लेके आया हूँ, ये समझ लीजिए, ठीक है। मैं अभी इसको स्क्रीनशॉट लेके, मेरे ही लैपटॉप की स्लाइड है, ये RAEO वाला क्वेश्चन पेपर है जो हमने यहाँ पर सोल्व करवाया था, ठीक है। RAEO का जो भी रिसेंटली क्वेश्चन पेपर हुआ है 2024 का, उसी का पीपीटी है। अब इसमें पूछा क्या है, स्लाइड शॉर्टर किस में आता है, तो सोचो स्लाइड शॉर्टर ये हमने बनाया, ये व्यू मेनू है, इस व्यू मेनू के अंदर ही ये क्या आ रहा है, स्लाइड शॉर्टर, ये आ रहा स्लाइड शॉर्टर, ठीक है, ये स्लाइड शॉर्टर आ रहा है। यहाँ पर नॉर्मल स्लाइड दिखती है, स्लाइड शॉर्टर पर क्लिक करोगे तो स्लाइड शॉर्टर आएगा, फिर आएगा आपका नोट पेज आएगा, फिर स्लाइड शो आएगा। इस तरीके का पूरा मैं पढ़ाऊंगा। होम में क्या होता है, इंसर्ट में क्या होता है, डिजाइन में क्या होता है, एनिमेशन में क्या होता है, स्लाइड शो में क्या होता है, रिव्यू में क्या होता है, व्यू में क्या होता है और फॉर्मेट में क्या होता है, ये सब कुछ पढ़ेंगे। Slide sorter, slide show, slide master, hand out master, note master, ये सब क्या होता है, सब कुछ पढ़ेंगे। तो यही डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा है कि स्लाइड शॉर्टर किस में आता है, तो व्यू में आता है। इसी तरीके से आपसे और कुछ पूछा जा सकता है कि इंसर्ट में क्या आता है, डिजाइन में क्या आता है, एनिमेशन में क्या आता है, ये पावर पॉइंट का। इसी तरीके से एक्सेल होता है, इसी तरीके से आपका क्या होगा, जो वर्ड होगा वो यहाँ पर होगा, ठीक है बच्चा। तो यहाँ से आपका ये क्लियर होता है।
ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? स्लाइड सॉर्टर किस मेनू में आता है? तो वो आता है, सॉरी, किस मेनू में आता है? तो व्यू के अंदर आता है, याद रखना। किसके अंदर आता है? व्यू। एडिट के अंदर तो कट कॉपी पेस्ट आता है, फाइल के अंदर जो फाइल ओपन होती है, इंसर्ट के अंदर आप जो है पैराग्राफ वगैरह ये सब कुछ आ जाता है। इंसर्ट के अंदर आप कोई चीज़ें पिक्चर वगैरह इंसर्ट कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आती है। सब कुछ पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? Slide sorter. नेक्स्ट क्वेश्चन है 133, पूछा गया डॉट मैट्रिक्स और solid front printer, dot matrix और सॉलिड फ्रंट प्रिंटर किसका उदाहरण है? देखो प्रिंटर जो अगर हम बात करें तो प्रिंटर जो है आप देखो कि दो प्रकार का होता है, एक होता है इम्पैक्ट प्रिंटर और एक होता है नॉन इम्पैक्ट। इम्पैक्ट और non impact. Non impact, impact मतलब जो जो हैमर होता है ना, ड्रम होता है, उससे टकराता है, टकरा जब टकराता है तब उस पर अक्षर खुलते हैं। ठीक है, यहाँ पर हैमर यूज़ होता है, यहाँ पर हैमर यूज़ नहीं होता है। ठीक, जैसे हथौड़ा होता है ना, ऐसे डम रहता है उस पर टकराते जाता है और वर्ड छपते जाते हैं। तो इम्पैक्ट प्रिंटर जो होता है इसमें आता है आपका डॉट मैट्रिक्स, डॉट मैट्रिक्स और आता है डेजी व्हील, डेजी व्हील पहिए की तरह होता है। ठीक, और इसमें आता है आपका, इसमें आता है आपका थर्मल इंकजेट और आता है आपका लेज़र प्रिंटर। ये तीन आते हैं नॉन इम्पैक्ट के अंदर, और ये आते हैं डॉट मैट्रिक्स। और ये दोनों डॉट मैट्रिक्स जो है ना बच्चा, ये है कैरेक्टर प्रिंटर। क्या है? Character printer. क्यों है कैरेक्टर प्रिंटर बच्चा? ये एक बार में, याद रखना, एक बार में एक कैरेक्टर को प्रिंट करता है, एक कैरेक्टर को क्या करता है? प्रिंट करता है, इसलिए ये क्या है? कैरेक्टर प्रिंटर है। तो आंसर क्या आ जाएगा? डॉट मैट्रिक्स क्या है यहाँ पर? कैरेक्टर प्रिंटर है। आंसर क्या आ जाएगा? कैरेक्टर प्रिंटर। ठीक है, लाइन प्रिंटर क्या होता है? जो एक बार में एक लाइन को प्रिंट करे। ऑफ बैंड प्रिंटर कुछ अलग ही टाइप दिया है यहाँ पर। इंक प्रिंटर क्या होता है? जो नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर है। ठीक है, इसमें ऑफ बैंड मतलब बैंड की जरूरत नहीं पड़ती, मतलब हैमर यहाँ पर काम नहीं करेगा, ये भी नॉन इम्पैक्ट बोल सकते हैं। कैरेक्टर प्रिंटर एक बार में एक ही कैरेक्टर को प्रिंट करेगा। लाइन प्रिंटर एक बार में पूरी लाइन को प्रिंट करेगा। फ्रेंच प्रिंटर होता है एक बार में पूरे पेज को प्रिंट करता है। तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा? Dot matrix solid front printer जो है कैरेक्टर प्रिंटर है। फिर एम जी ई जी का उपयोग, जो एम जी ई जी है इसका उपयोग कहाँ होता है बच्चा, ये पूछा गया है। ठीक है, एम जी ई जी, तो देखो एम जी ई जी क्या होता है पहले तो ये समझो। ये होता है, फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, मूविंग पिक्चर एक्सपर्ट ग्रुप, ये होता है इसका full form, moving picture expert group. और एम जी ई पी जो है ये काम करता है वीडियो फॉर्मेट के लिए। ठीक है, वीडियो फॉर्मेट में काम करता है ये, मतलब आप बोल सकते हैं वीडियो और वीडियो स्टोरेज का काम करता है ये, वीडियो स्टोरेज का काम करता है एम पी ई जी। तो आंसर ही क्या आ जाएगा? वीडियो। वैसे वीडियो और ऑडियो दोनों स्टोरेज करता, स्टोर करता है, लेकिन एम पी ई जी जनरली होता क्या है, वीडियो फॉर्मेट फाइल होती है जो यूज़ होती है किसके अंदर, डी वी डी है, एल सी डी है, जो भी है, इनको चलाने के लिए वीडियो ऑडियो दोनों यूज़ होता है। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन आता है ये एम पी ई जी काम करता है। अब इसी में ये डी वी डी के अंदर ही पार्ट है, एम जी ई जी जो है ऑडियो वीडियो जो है स्टोर होता है इसी के अंदर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वीडियो। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है डीवीडी डिस्क पढ़ने के लिए इस्तेमाल होता है। पहले डीवीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Digital वर्सेटाइल डिस्क। क्या होता है? डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क होता है। इसका full form generally full form पूछ लेते हैं, ठीक है। डीवीडी दो प्रकार की आपको मिलेगी, ठीक है। एक होती है एक single layer, single layer, single layer वाली जो होती है वो होती है फोर पॉइंट सेवन जी बी की, और जो डबल लेयर वाली होती है बच्चा, डबल लेयर पूछा जाता है इस तरह, डबल लेयर जो होती है वो एट पॉइंट फाइव जी बी की होती है, हाँ है, ठीक है, एट पॉइंट फाइव जी बी की होती है डबल लेयर। अब इसमें इसको रीड करने के लिए, पढ़ने के लिए कौन सा लेज़र इस्तेमाल होता है, तो इसको पढ़ने के लिए बच्चा रेड लेज़र बीम स्टाइल होता है, यूज़ होता है। कौन सा? रेड लेज़र बीम यूज़ होता है। लेज़र लेज़र बीम पर ही डीवीडी डिस्क को रीड किया जाता है, ठीक है। वो सिंगल लेयर में फोर पॉइंट सेवन जी बी की होती है, डबल लेयर में एट पॉइंट फाइव जी बी की आती है। फुल फॉर्म क्या होता है? डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क इसका फुल फॉर्म होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर, ठीक है, thirty six. Question number thirty six, internet क्या है? उन्होंने पूछा कि इंटरनेट क्या होता है। तो इंटरनेट क्या होता है बच्चा? इंटरनेट जो है एक शॉर्ट फॉर्म है किसका? इंटरनेशनल नेटवर्किंग का। इंटरनेशनल नेटवर्किंग का शॉर्ट फॉर्म है। इंटरनेशनल से इंटर ले, इंटर ले लिया और नेटवर्किंग से नेट ले लिया, ठीक है। और ये क्या है? नेटवर्क का नेटवर्क है, networks of the networks, network का नेटवर्क इसको बोला जाता है। एक तरीके का एक जो है ये एक तरीके का हम बोल सकते हैं कि वर्ल्ड वाइड ग्लोबल नेटवर्क है, ठीक है। इसको ग्लोबल नेटवर्क भी बोला जाता है, ये एक प्रकार का ग्लोबल नेटवर्क होता है, ठीक है। इसलिए इसको डायनामिक, मतलब डायनामिक का मतलब होता है कि ये चेंज होता रहता है, ठीक है। नेटवर्क जो है एक जगह से दूसरी जगह पर आपको चेंज मिलेगा। कॉम्प्लेक्स है क्योंकि हर जगह फैला हुआ है, इसलिए कॉम्प्लेक्स भी है। डिसेंट्रलाइज सिस्टम है, मतलब वही पूरी तरीके से सब जगह फैला हुआ है तो डिसेंट्रलाइज सिस्टम है। इसको ऑल ऑफ दिस बोला जाता है, उपरोक्त सभी इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑपरेटिंग सिस्टम। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Operating system. ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? देखो ओएस इसको बोलते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है बच्चा, ये सॉफ्टवेयर का पार्ट है, याद रखना। ये क्या है? सॉफ्टवेयर का पार्ट है। सॉफ्टवेयर पहले तो समझते हैं सॉफ्टवेयर है ना। ऑपरेटिंग सिस्टम जो एक प्रकार का क्या है, ये सॉफ्टवेयर है। सॉफ्टवेयर क्या होता है? ये होता है set of program. Set of program को हम बोलते हैं सॉफ्टवेयर। प्रोग्राम क्या होता है? तो set of interaction. Set of interaction जो होते हैं उसको हम बोलते हैं प्रोग्राम, और प्रोग्रामों का सेट जो होता है वो सॉफ्टवेयर कहलाता है। सॉफ्टवेयर में तीन प्रकार का आपको मिलेगा, एक बोल, एक होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और एक होता है utility software. Utility software. System software जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है। मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम क्या काम करता है, ये सॉफ्टवेयर हार्डवेयर के बीच में बैलेंस बनाने का काम करता है, कंट्रोल करने का काम करता है। सॉफ्टवेयर हार्डवेयर और जो यूज़र होता है उसके बीच में कंट्रोल करने का ये काम करता है, ठीक है। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसे एम एस वर्ड है, एम एस एक्सेल है, एम एस पावर पॉइंट है, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में क्या आ जाएगा? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में जैसे फाइल मैनेजर, फाइल मैनेजर आ जाएगा, जो हमारे यूज़ में, जो हमारी सुविधा को और अच्छा कर देता है, उसको हम बोलते हैं क्या? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर कहते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? हार्डवेयर कंपोनेंट है नहीं, इनपुट आउटपुट डिवाइस है नहीं, तो ये क्या है? सॉफ्टवेयर रूटीन का संग्रह है, सॉफ्टवेयर रूटीन का संग्रह है, ठीक है, सॉफ्टवेयर रूटीन का संग्रह आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ली हार्ड वायरस अस्तित्व में कैसा आया? तो ली हार्ड वायरस, पहले तो वायरस की बात कर लेते हैं। वायरस क्या होता है? Vital information resource under siege. Full form क्या होता है इसका? Vital information resource under siege, ठीक है, इसको बोलते हैं वायरस। वायरस का फुल फॉर्म है, कई बार पूछ लिया जाता है। तो वायरस जो है, सबसे पहला वायरस था, फर्स्ट वायरस था, वो था क्रीपर। क्या था? क्रीपर। कब आया था? 1971 में, ठीक है। ला हिट्स वायरस के बारे में पूछा गया है कैसे अस्तित्व में आया, तो ये कमांड डॉट के साथ अस्तित्व में आया, कमांड डॉट के साथ ये अस्तित्व में आया। जैसे कमांड डॉट अप्लाई किया या वहाँ पर डाला तो ये वायरस तुरंत जो है वहाँ पर फैल गया। वायरस क्या होता है? ये अपनी खुद की कॉपी बना लेते हैं, है ना, ये रिबूट करने में टाइम लगता है सिस्टम को, ठीक है, अपनी ही कॉपी को मल्टीप्लाई करते रहते हैं, इस तरीके इसको हम वायरस बोलते हैं। इसके लिए तो एंटीवायरस आते हैं। अच्छा, डिटेल में और इसको आगे हम समझेंगे, पढ़ेंगे कोर्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कंप्यूटर को दिए जाने वाले निर्देशों का समूह। ये क्वेश्चन आपके जो आंसर की आई है, फाइनल आंसर की, उसमें आंसर गलत दिया है बच्चा। मैं बता दूं, कंप्यूटर में दिए जाने वाले निर्देशों के समूह, देखो मतलब क्या होता है, सेट ऑफ इंटरेक्शन लिखा है, ठीक है, set of interaction. Set of interaction जो होता है वो किसे बोलते हैं बच्चा? उसको बोलते हैं प्रोग्राम को। सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन किसको बोलते हैं? प्रोग्राम को बोलते हैं। इसका आंसर प्रोग्राम होना चाहिए, लेकिन आपके cgvyapam ने इसका आंसर लिया है सॉफ्टवेयर। लेकिन कहीं पर भी देखोगे, बुक में देखोगे, कहीं पर भी सर्च करोगे तो सेट ऑफ इंटरेक्शन क्या होता है? प्रोग्राम होता है। और सॉफ्टवेयर क्या होता है बच्चा? ये होता है set of program. Set of program को सॉफ्टवेयर बोलते हैं, ठीक है। सेट ऑफ प्रोग्राम्स होता है उसको हम सॉफ्टवेयर बोलते हैं। तो इसका आंसर आना चाहिए प्रोग्राम, लेकिन जो फाइनल आंसर की है उसमें इसको सॉफ्टवेयर को आंसर लिया गया था, तो इसको आपको देखना पड़ेगा ज़रूर, ठीक है, कि इस कैंसिल को, इस क्वेश्चन को कैंसिल किया गया था या क्या किया गया था, I don't know, but इसका जो आंसर है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन प्रोग्राम होता है। cgvyapam का फाइनल जो आंसर है उसमें सॉफ्टवेयर लिया गया था, ठीक है, देख लेना इसको। वेब क्रैवलर, वेब क्रैवलर क्या होता है? वेब क्रैवलर क्या होता है बच्चा? वेब क्रैवलर जो है इसको समझिए, वेब क्रैवलर को वेब स्पाइडर कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है इसको? वेब स्पाइडर कहा जाता है, ठीक है। ये क्या करता है? ये एक प्रकार का ये जो सर्च इंजन है, ठीक है, ये एक प्रकार का क्या है, प्रोग्राम है जो सर्च इंजन का यूज़ करके डाटा को कलेक्ट करता है फ्रॉम द इंटरनेट, ठीक है। इसको हम बोल सकते हैं एक प्रकार का ये प्रोग्राम है यूज्ड बाय सर्च इंजन। ये सर्च इंजन के द्वारा यूज़ किया जाता है, सर्च इंजन के द्वारा यूज़ किया जाता है to Collect data from the internet, data from the internet, ठीक है। इंटरनेट से डाटा को कलेक्ट करने के लिए सर्च इंजन के द्वारा यूज़ किया गया एक प्रोग्राम है वेब क्राउलर। यह पूछा गया कि वेब क्राउलर को क्या कहा जाता है, हमने बोला वेब क्राउलर है क्या, तो जो इंटरनेट है वहाँ से हमें डाटा लेना है, तो डाटा लेने के लिए जो सर्च इंजन होते हैं उस सर्च इंजन के द्वारा यूज़ किया जाने वाला जो प्रोग्राम है उसको वेब क्राउलर कहते हैं। वेब क्राउलर को वेब स्पाइडर भी कहा जाता है, इसको वेब एंट भी कहा जाता है, इसको वेब स्केटर भी कहा जाता है, ठीक है। इसके कई सारे नाम हैं, क्लियर है। तो बच्चा इस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, हमें यहाँ पर समझना होगा। देखो इंटरनेट से क्वेश्चन आया हुआ है, इंटरनेट में आपका इंटरनेट से इंटरनेट का भी क्वेश्चन आया है, वेब से रिलेटेड क्वेश्चन भी आया है, ठीक है। इंटरनेट के फादर में बता चुका हूँ कौन है father of internet, father of internet कौन है, इंटरनेट है विंट सर्फ, विंट सर्फ को फादर ऑफ इंटरनेट कहा जाता है। सबसे पहले बनाया गया नेटवर्क कौन सा था, अर्पानेट। अर्पानेट अमेरिका रक्षा, रक्षा मंत्रालय द्वारा बनाया गया था 1967 में, नहीं 1969 में, अमेरिका में, यूएस में, ठीक है। रक्षा अनुसंधान के लिए बनाया गया था ये अर्पानेट, क्लियर है। वेब ब्राउज़र जैसे डब्ल्यू डब्ल्यू ई है, ये कब आया था, 1989 में। किसने, टिम बर्नर्स-ली ने, टिम बर्नर्स, टिम बर्नर्स-ली ने इसको father of world wide web जो है टिम बर्नर्स-ली ने। हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज का इस, जो खोज भी इसी ने की थी, टिम बर्नर्स-ली ने। इस प्रकार की कई सारी चीज़ें बच्चा जिसको हम पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे। और इस क्वेश्चन से हमें ये पता चल रहा है कि जैसे प्रिंटर से क्वेश्चन आया, मतलब इनपुट आउटपुट डिवाइस से क्वेश्चन आया हुआ है, मेमोरी से मतलब डीवीडी से क्वेश्चन आया हुआ है, आपका एम एस ऑफिस मतलब जो है एम एस वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट, इससे क्वेश्चन आया हुआ है, आपका सॉफ्टवेयर से क्वेश्चन आया हुआ है, ऑपरेटिंग सिस्टम का, आपका इंटरनेट से क्वेश्चन आया हुआ है, आपका वर्ल्ड वाइड वेब से क्वेश्चन आया हुआ है। तो सिलेबस के अंदर से ही चीज़ें पूछी गई है और इसी प्रकार से हमें आगे भी चीज़ें पढ़ना है। आपका वायरस एंटीवायरस से क्वेश्चन आया हुआ है, इसी प्रकार की हमें सारी चीज़ें यहाँ पर पढ़नी है। तो बच्चा अगर आपको है ना समझ में आया है कैसे पढ़ा है और कैसे पढ़ाया जा सकता है, अगर आप हम चाहते हैं कि हमें ज्वाइन करें तो आप हमारा ये कोर्स जो है ले सक सकते ले सकते हो। 20 फरवरी तक इसमें अभी ऑफ़र है, सौ रुपये कम। वैसे भी सात सौ निन्यानवे में कोई कोर्स नहीं दे रहा है इस तरीके का, मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। इसमें आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो कुछ अलग टीचर से पढ़ने मिलेगा, कंप्यूटर में पढ़ाऊंगा, इंग्लिश के लिए टीचर हायर करेंगे, हिंदी में पढ़ाऊंगा, इस तरीके की सारी चीज़ें। Agriculture ऑलमोस्ट इसमें कंप्लीट है, Agriculture सारा सब कुछ पढ़ाया हुआ है ना आपका animal husbandry, horticulture, crop production, उद्यान शास्त्र, ये सब कंप्लीट पढ़ाया हुआ है, रिकॉर्डेड है ऑलरेडी, बस ये ऊपर ऊपर की बेसिक चीज़ें और पढ़ानी है। तो कल मैं आपको मैथमेटिक्स के क्वेश्चन सोल्व करवाऊंगा इसी तरीके से। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।